दोस्तों, बिहार में शिक्षक की भर्ती नई niyamawali 2023 के अनुसार होगी। तो नए niyamawali के अनुसार शिक्षक की बहाली कैसे क्या होगी, इसके बारे में चलिए संपूर्ण जानकारी देखिए। सबसे बड़ा सवाल यही है कि सातवें चरण शिक्षक बहाली का क्या हुआ, तो इसके बारे में भी आप सभी को बताने वाले हैं। और form भरने के लिए क्या कुछ डिग्री यानी सर्टिफिकेट चाहिए, कौन-कौन सा चाहिए, न्यू syllabus exam pattern क्या कुछ है, किस आयोग के माध्यम से परीक्षा ली जाएगी, मेरिट कैसे क्या बनेगा, सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए संपूर्ण niyamawali देखिए और सभी चीज़ों को आप आसान भाषा में अच्छे से समझ लीजिए। सबसे पहली बात तो दोस्तों, यहाँ पर बड़ा जो बदलाव हुआ है, परसेंटेज मार्क्स का खेल खत्म हो गया है। अब आपको टेंथ में नब्बे प्रतिशत, बारहवीं में नब्बे प्रतिशत, चाहे कितना भी मार्क्स है, यहाँ तक कि आप सीटेट परीक्षा में भी 120, 130 मार्क्स लाए हैं, इन सभी चीज़ों का अब कोई भी वैल्यू नहीं रहा है। अब आपका जो सिलेक्शन होने वाला है एग्जाम में मार्क्स के आधार पर। अब ये परीक्षा कैसे क्या होगी, कितने मार्क्स की परीक्षा ली जाएगी, सभी चीज़ों के बारे में आपको ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं। यहाँ पर आप लोग सबसे पहले तो ये जानना चाहते हैं कि 7th phase की जो भर्ती है इसको लेकर क्या कुछ हुआ है, नियोजित शिक्षक की जो भर्ती अभी तक आ रही थी तो इसको लेकर क्या कुछ हुआ है, qualification, डिग्री, सर्टिफिकेट सभी चीज़ों के बारे में बताएंगे, merit list, syllabus, exam pattern, नया रूल क्या कुछ है, तो चलिए एक एक करके सभी चीज़ों के बारे में आप संपूर्ण जानकारी देखिए। इस वीडियो को आपको शुरू से अंत तक देख लेना है। आपका जितना भी डाउट है इस वीडियो को देखने के बाद सभी डाउट क्लियर हो जाएगा। ये जो दोस्तों आपके सामने ये ऑफिशियल niyamawali है, बिहार सरकार शिक्षा विभाग शिक्षक भर्ती का niyamawali है। अब यहाँ पर शिक्षक से संबंधित जो भी भर्ती है इसी niyamawali में जो भी चीज़ें दिया हुआ है उसी अनुसार आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देखिएगा, इस niyamawali का जो नाम है बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई सेवा शर्त niyamawali 2023। इसी रिक्रूटमेंट रूल के अनुसार अब भर्ती होगी। अब भर्ती में पहला चीज़ यहाँ पर एग्जाम जोड़ दिया गया है और इस पर आप लोगों का क्या कहना है, एग्जाम वाला पैटर्न बढ़िया है या फिर परसेंटेज वाला, आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अभी आप यहाँ पर और अन्य चीज़ों के बारे में देखिए, सरकार से अभिप्रेरित है बिहार सरकार, विभाग से अभि अभिप्रेरित है शिक्षा विभाग। यहाँ पर भर्ती जो होगी दोस्तों, प्राथमिक से रिलेटेड 1 से 5 हो गया, मध्य विद्यालय में 6 से 8, प्रारंभिक विद्यालय में 1 से 5 यहाँ पर। इसके बाद देखिएगा तो ये 12वीं तक से रिलेटेड जो भी टीचर की भर्ती है सभी इसी niyamawali के अनुसार होगी, 1 से 5, 6 से 8, 8 से 10, इसके बाद 12वीं तक। तो यहाँ पर सभी के बारे में दिया गया है। उच्च माध्यमिक विद्यालय जिसमें कक्षा 12 तक की पढ़ाई होती है। अब यहाँ पर देखिएगा, नियुक्ति प्राधिकार से अभिप्रेरित है जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारी। इसके बाद है विद्यालय अध्यापक से अभिप्रेरित है, इस niyamawali के अधीन एक से पाँच तक, छः से आठ अलग अलग देखिएगा। तो यहाँ पर जो भर्ती होगी दोस्तों, पहला यहाँ पर है एक से पाँच तक के लिए विद्यालय अध्यापक। इसके बाद देखिएगा तो स्नातक कोटि के विद्यालय अध्यापक छः से आठ। इसके बाद है नौ से दस के लिए विद्यालय अध्यापक की भर्ती होगी। इसके बाद ग्यारह से बारह, यानी पहले भी देखिएगा तो इसी तरह से प्राइमरी, मिडिल, हाई स्कूल की बहाली अलग अलग माध्यम से की जाती थी, तो वही चीज़ें रहने वाला है। प्राइमरी के लिए पहला चीज़ तो आपका qualification यहाँ पे बारहवीं मांगा जाएगा। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इसमें बी ए, डी एल एड जरूरी है या नहीं, तो सभी चीज़ों को लेकर इसी वीडियो को देखने के बाद आपको क्लियर हो जाएगा। छः से आठ में यहाँ पर ग्रेजुएशन मांगा जाता है, फिर नौ से दस में भी वही चीज़ें हैं, सारा कुछ है। अब चलिए यहाँ पर देखिएगा प्रधानाध्यापक की भी भर्ती होती है बीपीएससी के माध्यम से एग्जाम के आधार पर, इसके बारे में भी यहाँ पर कहा गया 2021 niyamawali के अनुसार ये सारा कुछ होगा, प्रधान शिक्षक का भी niyamawali के अनुसार। अब यहाँ पर जो मेन चीज़ है दोस्तों ये आपको देखना है, यहाँ से आपको आप qualification चीज़ें ये सब चीज़ों को लेकर क्लियर होने वाला है। पात्रता परीक्षा के बारे में देखिएगा तो बिहार सरकार या फिर केंद्र सरकार से संबंधित जो भी पात्रता परीक्षा ली जाती है इसके बारे में है। शिक्षण प्रशिक्षण के बारे में यहाँ पर है, डी एल एड, बी एड जो भी यहाँ पर कोर्स है, दो वर्षीय चार वर्षीय अलग अलग माध्यमों से होता है, सभी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। आयोग से अभिप्रेरित है इस niyamawali के अनुसार राज्य सरकार की ओर से जिस भी आयोग को परीक्षा देने के लिए दिया जाए। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये बीपीएससी को दिया जाएगा या फिर बिहार एसएससी को, तो अभी हाल फिलहाल में देखिएगा प्रधान शिक्षक और इसके बाद प्रधानाध्यापक दोनों भर्ती जो है बीपीएससी आयोग को दिया गया है, तो ये भी भर्ती बीपीएससी आयोग के माध्यम से ही करवाया जाएगा। बीपीएससी आयोग के माध्यम से सबसे खास बात यह है दोस्तों कि इसमें आपको क्वेश्चन पेपर लीक, आंसर की कुछ भी चीज़ें नहीं देखने को मिलेगा, बिल्कुल साफ सुथरे तरीके से परीक्षा होगी। इसमें आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा, आंसर की मिलेगा, आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, कट ऑफ मार्क्स बताया जाएगा। इसके बाद सभी कैंडिडेट का मार्क्स बताया जाएगा, O M R sheet scan copy आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को सारा कुछ दिया जाएगा, यानी पारदर्शिता की जो भी चीज़ें हैं सब कुछ यहाँ पर अपनाया जाएगा। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये जो परीक्षा है बीपीएससी के माध्यम से होगी तो हम आसानी से निकाल लेंगे, मेरा सीटेट में 120 130 नंबर हम इतना अच्छा मार्क्स लाए हैं। दोस्तों यहाँ पर है क्या कि आपको इस एग्ज़ाम को बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना है। अगर आप हल्के में लीजिएगा तो फिर यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर लिमिट लगाया गया है। लिमिट के बारे में आगे आप लोगों को बताएंगे, इसमें तीन लिमिट का कंडीशन है, यानी आप इस परीक्षा को तीन ही बार दे सकते हैं। अगर आप हल्के में लीजिएगा पहली बार दीजिएगा, अगर सिलेक्शन नहीं होगा फिर दूसरी बार दीजिएगा, नहीं होगा तीसरी बार दीजिएगा, नहीं होगा, फिर आपका टीचर बनने का जो सपना यहाँ से बिल्कुल ख़त्म ही हो जाएगा। तो इसलिए आप लोगों को तैयारी करके देना है। तैयारी कैसे क्या करना है सभी चीज़ों के बारे में इसी चैनल पर आप लोगों को वीडियो मिलने वाला है। साथ ही आप लोगों को तैयारी भी करवाएंगे, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी दिखाएंगे, सारा कुछ हमारे पास बीपीएससी की ओर से इससे पहले जो परीक्षा ली गई है उपलब्ध है। तो देर किस बात की, आपके ये काम का चैनल है, फटाफट इस चैनल को आप सभी सब्सक्राइब कीजिए, जुड़ जाइए।
यहाँ पर देखिएगा तो संवर्ग गठन किया जाएगा और ये जो भर्ती है दोस्तों विद्यालय अध्यापक के सभी पद सीधी नियुक्ति से भरे जाएंगे। और विद्यालय अध्यापक के पद पर अनिवार्य यहाँ पर अर्हता देखिए तो पहला यहाँ पर भारत का नागरिक हो तथा बिहार राज्य के स्थायी निवासी हो। दूसरा यहाँ पर है विद्यालय अध्यापक के पद पर राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी एन सी टी ई से मान्यता प्राप्त शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता धारित करता हो। विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए यानी ये दिव्यांग से रिलेटेड होता है, इसमें स्पेशल बी एड होता है। और राज्य सरकार केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर आहूत शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण हो। और इसके बाद देखिएगा जो 2012 से पूर्व शिक्षक नियुक्त है तो उन सभी के लिए यहाँ पर सरकार की ओर से दक्षता परीक्षा लिया गया तो दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण होंगे उनको शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्णता अनिवार्य नहीं होगी। यानी 2012 बारह से पहले देखिएगा तो टीचर को डायरेक्ट बिना सीटेट के माध्यम से टीईटी के माध्यम से सिलेक्शन होता था, तो वैसे के लिए यहाँ पर दक्षता परीक्षा में पास होंगे तो वह भी इस फॉर्म को भर पाएंगे। और विषय विशेष के लिए अलग से विशेष अर्हता का निर्धारण विभाग द्वारा समय समय पर किया जाएगा। एज के बारे में देखिए, मिनिमम एज का जो कंडीशन है अठारह साल, और अठारह साल जो रहने वाला है दोस्तों ये प्राइमरी और मध्य विद्यालय के लिए। यहीं पर अगर आप हाई स्कूल में भरना चाहते हैं तो वहाँ पर इक्कीस साल मिनिमम एज का कंडीशन है। ये कब से मांगा जाएगा तो अगर 2023 में भर्ती आएगी 2023 में आपका मिनिमम 18 साल चाहिए, हाई स्कूल में 21 साल चाहिए। अब अधिकतम उम्र का क्या कुछ कंडीशन होगा तो अधिकतम उम्र के लिए जनरल कैटेगरी से अगर आप आते हैं तो सैंतीस साल, जनरल कैटेगरी में महिला है तो 40 साल, B C B C category से आते हैं तो 40 साल, एस सी एस टी से आते हैं तो बयालीस साल। अगर दोस्तों आपको टीचर बनने का सपना है तो अगर आप B C B C category से आते हैं तो आपको जाति प्रमाण पत्र बनाने के बाद नॉन क्रीमी लेयर एन सी एल प्रमाण पत्र जरूर बना लेना है। अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट नहीं रहेगा तो जब ये भर्ती आएगी तो आप इस फॉर्म को भर पाइएगा, भर तो पाइएगा वैसे, लेकिन आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। उस समय आपको एन सी एल डॉक्यूमेंट मांगा जाएगा। नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र ये आप ब्लॉक से बना सकते हैं। अगर आप ई डब्ल्यू एस से आते हैं तो ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र, एस सी एस टी से आते हैं तो एस सी एस टी जाति प्रमाण पत्र, ये सब चीज़ें डॉक्यूमेंट आप अपना क्लियर करके रखिए। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो इस niyamawali के प्रवृत्त होने के पश्चात नियुक्ति के प्रथम समय व्यवहार में अधिकतम आयु सीमा में 10 वर्षों की छूट दे होगी। और ये किसको यहाँ पर छूट दे होगी तो जो यहाँ पर राज्य सरकार इस niyamawali के प्रवृत्त होने पर पूर्व पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले प्रशिक्षित अभ्यर्थियों को। और यहाँ पर विषय समूह में पात्रता परीक्षा नहीं ली गई है, तो यहाँ पर सारा कुछ इन सभी चीज़ों के बारे में बताया गया है। आरक्षण का लाभ यहाँ पर देखिएगा तो महिला अभ्यर्थियों को 50% सीट रिजर्व किया गया है और बाकी 50% सीट पे पुरुष अभ्यर्थी या सभी के लिए आप कहिए ये है। इसके बाद इसमें सभी कैटेगरी वाइज आरक्षण का लाभ दिया जाएगा। नियुक्ति की प्रक्रिया कैसे होगी तो शिक्षा विभाग द्वारा विद्यालय अध्यापक के पद पर सीधी नियुक्ति हेतु जिला स्तर पर रिक्त पदों की गणना कर रोस्टर क्लियरेंस करके अधियाचना आयोग के पास भेजी जाएगी। आयोग की ओर से विज्ञापन पब्लिश किया जाएगा। विज्ञापन पब्लिश होने के बाद आप सभी को फॉर्म भरना पड़ेगा।
form भरने के बाद एग्जाम लिया जाएगा। एग्जाम का जो पैटर्न रहेगा उस पैटर्न पर परीक्षा होगी। परीक्षा जो ये ली जाएगी दोस्तों, आप सोच रहे होंगे ऑनलाइन, तो ऑनलाइन ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। ये परीक्षा बीपीएससी आयोग के माध्यम से ही होगी। ओएमआर सीट पर दो घंटे की परीक्षा होगी, ऑफलाइन ली जाएगी। अब निगेटिव मार्किंग कितना क्या कुछ रहेगा सभी चीज़ों के बारे में आपको बताने वाले हैं। उक्त परीक्षा के अर्हतांक नियत करने का विवेकाधिकार आयोग को होगा। तो कम से कम इसमें दोस्तों क्वालिफाई का जो कंडीशन रखा जाएगा साठ प्रतिशत, यानी कम से कम रखा जाएगा, ये बढ़ा के हो सकता है सत्तर भी किया जाए, और यहाँ पर साठ तो रखा ही जाएगा। और डेढ़ सौ में से लगभग आपको साठ, डेढ़ सौ में से आपको नब्बे क्वेश्चन सही करना पड़ेगा। और निगेटिव मार्किंग इसमें अच्छा खासा रहेगा। वन बाय फोर बीपीएससी की ओर से अभी जो पहले जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसमें one by four negative marking का कंडीशन था, और इसमें तो वन बाय थ्री भी किया जा सकता है। अभी कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन उनहत्तरवीं जो है उसके लिए एक फॉर्म भरते समय अभ्यर्थियों से वोटिंग लिया जा रहा है कि आप one by three negative marking चाहते या फिर वन बाय फोर। अगर अभ्यर्थी वन बाय थ्री पे सहमत होता है तो अगर लागू होगा तो इस एग्जाम में भी one by three negative marking लागू हो जाएगा, यानी तीन क्वेश्चन आप गलत कीजिएगा तो एक सही का मार्क्स कट हो जाएगा। इसलिए आप सभी को बीपीएससी का जो पैटर्न है उसी पैटर्न पर आप लोगों को GK, current affairs, math, science सभी की अच्छे से तैयारी करना है, जिससे आप बेहतर स्कोर करके आसानी से टीचर बनने का जो सपना है पूरा कर पाए। और अगर आपका इस पर सिलेक्शन हो जाता है तो ये किसी भी गवर्नमेंट जॉब से कम नहीं है, इसमें आपको पे स्केल सारी सुविधाएँ दी जाएगी। इसके बाद देखिएगा, कोई अभ्यर्थी इस niyamawali के अंतर्गत अधिकतम तीन बार परीक्षा में भाग ले सकेगा, तो ये लिमिट का कंडीशन लगा दिया गया है। इसके बाद आयोग की ओर से अनुशंसा विभाग को भेजी जाएगी, फिर आपका सिलेक्शन होगा। प्रमाण पत्रों की जांच, इन सभी चीज़ों के बारे में देखिए। प्रमाण पत्र सारा डॉक्यूमेंट आपका चेक किया जाएगा। अगर जाली पाया जाता है तो आप जितने दिन यहाँ पर जॉब किए हैं सभी आपका सैलरी यहाँ पर रिकवर किया जाएगा, साथ ही आपके खिलाफ केस ये सारा कुछ होगा। परिवीक्षा अवधि ये सभी गवर्नमेंट जॉब में होता है, दो साल का प्रोबेशन पीरियड होता है, ये इसमें भी लागू है। ये नहीं है कि दो साल के लिए आपका सिलेक्शन हो रहा है, ये सभी गवर्नमेंट जॉब में ऐसा ही नियम होता है। इसके बाद देखिएगा संपुष्टि के बारे में है तो प्रशिक्षण सारा कुछ यहाँ पर वरीयता सूची, तो इसमें वरीयता सूची भी होगा, प्राइमरी मिडिल अलग अलग स्थानांतरण, तो सारा कुछ आप ट्रांसफ़र ये सब चीज़ों के बारे में देखना चाहते देख सकते हैं। अनुशासनिक कार्रवाई के बारे में है, दो हज़ार पाँच niyamawali के अनुसार टीचर पर अनुशासनिक कार्रवाई ये सब किया जाएगा। सेवा शर्तें के बारे में देखिएगा तो वेतन आदि सारा कुछ जो है राज्य सरकार की ओर से निर्धारित किया जाएगा। प्राइमरी जो टीचर रहेगा दोस्तों उसमें लेवल थ्री कम से कम इसमें सैलरी दिया ही जाएगा। लेवल थ्री का बेसिक सैलरी बन जाता है इक्कीस हज़ार। तो फिर आप जब ज्वाइन कीजिएगा तो उसमें आप लोगों को लगभग बत्तीस तैंतीस हज़ार बनेगा। यहीं पर आपको मिडिल में होगा, हाई में होगा, तो फिर वहाँ पर लेवल फाइव लेवल सिक्स इस तरह से आपको सैलरी मिलने वाला है। लेवल सिक्स में अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो लगभग आपको साठ बासठ हज़ार सैलरी मिलेगा। तो आप सोच सकते हैं कितना अधिक इसमें सैलरी आपको मिलने वाला है। तो लेवल पे स्केल के आधार पर सारा कुछ सैलरी मिलेगा और जब भर्ती आएगी तो उसमें सारा कुछ बताया जाएगा।
अनुकंपा के बारे में यहाँ पर आचार संहिता, तो एक अच्छे टीचर का इस तरह से व्यवहार सारा कुछ होना चाहिए, इन सभी चीज़ों के बारे में आप देख सकते हैं। शिकायत, अपील, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। अब यहाँ पर जो भी मेन बातें थी उन सभी चीज़ों के बारे में तो आप देख लिए। अभी बहुत सारे सवालों का जवाब आप सभी को चाहिए, तो चलिए यहाँ से देखिए। यहाँ पर syllabus का पैटर्न क्या कुछ रहेगा, कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इन सभी चीज़ों का जवाब यहाँ से आपको एक एक करके मिलने वाला है। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, बिहार सरकार शिक्षा विभाग का ये प्रेस नोट है और ये 2023 niyamawali के बारे में मीडिया को सारा कुछ यहाँ पर बताया गया है कि हम niyamawali लाए हैं और विद्यालय अध्यापक के सभी पद सीधी नियुक्ति से भरे जाएंगे। इसके लिए यहाँ पर एग्जाम लिया जाएगा सारा कुछ, और जो नियोजित टीचर है उन सभी को यहाँ पर मौका दिया जाएगा। तो यहाँ पर अब अच्छे से समझ लीजिए आप सभी, इस form को भरने के लिए कौन-कौन भर सकते हैं। इस form को दोस्तों कोई भी भर सकते हैं। अगर आप टीचर के पोस्ट पर सिलेक्टेड है नियोजित शिक्षक में तो भी आप form भर सकते हैं। अगर आप जनरल स्टूडेंट है यानी आप जॉब में नहीं है तो भी आप इस form को भर सकते हैं। Form भरने के लिए दोस्तों पहला कंडीशन ये है कि प्राइमरी के लिए बारहवीं चाहिए, साथ में डीएलएड चाहिए कम से कम यहाँ पर। तो बीएड डीएड आप सोच रहे होंगे कि हटा दिया गया, तो ऐसा नहीं है। टीचर का जॉब है तो टीचर में बीएड डीएलएड ये चाहिए ही चाहिए, ये हो गया। इसके बाद आपको सीटेट पास होना पड़ेगा। तो सीटेट जो भी अभ्यर्थी पास है या टीईटी पास है पहले से या फिर अभी पास करेंगे तो सीटेट आपको पास होना है। और इसमें परसेंटेज मार्क्स का कंडीशन ये नहीं है कि आपको 100 120 नंबर ऐसा कुछ नहीं है, बस सीटेट पास होना चाहिए, जो कि 60% का कंडीशन है। रिजर्व कैटेगरी के लिए 55% का कंडीशन है। तो पहला आपके पास qualification बारहवीं जो भी ग्रेजुएट है, दूसरा बीएड सीटेट पास है, तो आप इस form को भरिएगा। इस form को भरने के बाद क्या होगा कि एग्ज़ाम लिया जाएगा और ये एग्ज़ाम बीपीएससी आयोग के माध्यम से 150 मार्क्स का लिया जाएगा। इसमें आपका जो भी मार्क्स आएगा उसके आधार पर आपको टीचर पोस्ट पर सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन के बाद दोस्तों पहले जैसा नहीं है, नियोजित शिक्षक आप नहीं कहलाइएगा, राज्य सरकार का कर्मचारी कहलाइएगा। जिस तरह से अन्य गवर्नमेंट जॉब है, बिहार पुलिस दरोगा, उस तरीके से आपको सैलरी हर महीने मिलेगा। बिहार सरकार की जो भी सुविधाएं हैं सभी सुविधाएं आपको दी जाएगी। ये तो हो गया। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर अर्हता के बारे में तो शैक्षणिक योग्यता सारा कुछ यहाँ पर बताया गया है, आरक्षण के बारे में सारा कुछ यहाँ पर बताया गया है। इसके बाद देखिएगा इस niyamawali के अधिसूचित होने की तिथि से पूर्व की नियमावलियों द्वारा जो भी यहाँ पर भर्ती है सभी यथावत रहेगा, यानी किसी भी टीचर को ये नहीं कि हटाया जाएगा। कोई भी अभ्यर्थी इस niyamawali के अंतर्गत अधिकतम 3 बार परीक्षा में भाग ले सकेगा। तो 3 बार का लिमिट है, इसलिए आप सभी को बेहतर तरीके से तैयारी करके देना है। हम आप लोगों को पूरी तरीके से तैयारी करवाएंगे। जो पैटर्न है बीपीएससी का, जैसे क्वेश्चन पूछा जाता है इस एग्जाम में उसी अनुसार तैयारी करवाएंगे। तो इसलिए आप सभी को चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके जुड़ जाना है।
इसके बाद देखिएगा दोस्तों, नगर निकाय संस्था एवं पंचायती राज संस्था अंतर्गत शिक्षकों की नियुक्ति संबंधित niyamawali जो वर्ष 2006 से लेकर के 2020 की अवधि में अधिसूचित हुई है, निहित प्रावधान के तहत इस niyamawali के प्रभावी होने की तिथि के उपरांत कोई नई नियुक्ति नहीं की जा सकेगी। यानी दोस्तों ये जो niyamawali आज के डेट में पब्लिश्ड हो गया, अब जो भी यहाँ पर है, आप सोच रहे होंगे सेवन्थ फेज का क्या हुआ, तो सेवन्थ फेज ये सब जो भी चीज़ें हैं दोस्तों, ये पुराने niyamawali 2020 के अनुसार ही होने वाला था। तो ये सब अब कुछ भी नहीं होगा, अब आपको एग्जाम देना पड़ेगा तभी आप बिहार में अब टीचर बन सकते हैं। जो अब टीचर बन गया बन गया, अब जो नए हैं नए को आप एग्जाम देना पड़ेगा, अब उसी के आधार पर आप टीचर बन सकते हैं।